अद्यक्ष महुद है मैं जिन वातों के लिए जीवन भर लड़ते आया और आज वो शपना पूरा हुआ है कि समाजवादी आंदोलन में हमारे उची जाती के लोग जिनको मैं आज स्मरन करता हूँ यह लोग जब हमारे साथ समाजवादी आंदोलन में चलते थे और कहते थे डाक्टर लोहिया बांधी गांत पिछड़ा पावे स्व में साथ तो उस समय जब उनके घर पर मैं जाता था वो साधानन परिवार के गरीब सब थे तो वो मुझको कहते थे कि कभी आप लोगों का राज आएगा तो यह उंची जाती के ब्रामन के भी गरीब बच्चे हैं उनके लिए भी सोचिएगा तो उनके मन में एक अर्मान था कि कभी पिछड़ी जाती का ऐसा यादमी सत्ता में आएगा जो संपून समाज के समग्र विकास के लिए सोचेगा और उस दिन उनकी जाती के गरीबों के भी बच्चे की अर्मान को पूरा करेगा मैं सोचता हूँ वह दिन आ गया बिहार के अंदर रामान अंतिवारी कपिल देव सिंग, सिरी कृस्ण सिंग, सचिदानन सिंग ये लोग करपुरी ठाकुर के नितुर्त में जब लड़ते थे, मैं जानता हूँ जब बाबु सतेंद्र राजपूर्टों के साथ 77 में करपुरी ठाकुर जी के नितुर्त का संगर्स हुआ था, उस समें मेरी पाटी में, उस समें जनता पाटी में 35 राजपूर थे, उसमें से 17 राजपूर उने करपुरी ठाकुर का समर्थन किया था, अब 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 सतन्राइन सिंग का समर्थन नहीं किया था, क्या उनका अर्मान नहीं था? इसलिए 77 में जब करपुरी ठाकुर ने आरक्षन दिया 26 परसेंट, उन्होंने दिया 12 परसेंट पिछ्रा एनेक्शर वन, 8 परसेंट एनेक्शर टू, 3 परसेंट महिला, 3 परसेंट आर्थिक द्रिश्टी कोन से? गरीब, उन्होंने शुरुआत की थी वहां थे, आज उसको ब रखेंट जन्ता पाथि कभी पिछदा बर्ग राष्टे आयोग को संबेधानिक दर्जा डे पाएगी। उची जातियों के पार्टी हपाले हैं ये कभी करेंगे। लेकिन जब आरक्षन का पिछदा बडग आयोग को रास्थि आयोग का दर्जा दिया गया, संबेधानिक तो उसके पास करने समय में भायराजना सिंग, सुस्मा सोराज जी, अडबानी जी, गदकरी जी एक अलाज मिश्र बैठे हैं, इन सभी मुची जातियों के लोगों ने पिछड़ा बरगायों को जवराश्टी का दर्जा दिया, तो क्या ही पिछड़े बर के लिए इनकी कुर् पानी को भूल जाएंगे, मैं केवल इतना ही कहना चाहूंगा, देश में दो विचार धारा का द्वंद रहा है, चाहे वो सबर्न हो, चाहे अवर्न हो, चाहे कुबर्न हो, चाहे पिछड़ा हो, चाहे दलित हो, एक है कटर पंथी, और एक है उदारबादी, बाल मीकी से ले के सुसमा सुराज तक उसे बालमिकी के उदार पंथी पर धारा के प्रतिपोसक हैं इसलिए मैं इस अबों को धनिबाद देता हूं आज उन्होंने श्री नरेंद्र मोदी जब पिछले परके हैं उन्होंने इस आरक्षन को लाया है जिस्ता मैं करपुरी ठाकुर के नितुल्त था हमने क्या क्या नहीं भूगा और उसको भोगते हुए यहां तक आए हमने सब देखा अभी धर्मेंद्र जी बोल रहे थे क्या वह भूल जाते हैं कि मुलाम सीन्हार अखलेश के बनाने में जनेसर नुश्रा का इनके पसीना से कम जोगदान है मुष्ण संतिवारी का कम जोगदान है राज नरान का कम जोगदान है क्या बास करते हो क्या बास करते होwardania धने बात जो उनलको यह नहीं जाती कीё लोगों को डवक्टiker लोह्या ने कहा था कि आप आप नमक बन जाओ, खाद बन जाओ, तब आपके इस खाद पर इस नमक पर पिछ्रे और दली समाज के कमल खिलेंगे, जो उन्होंने खाद बनने का काम किया, पशिना देने का काम किया, परिस्लम देने का काम किया, आज पिछ्रे दली के हाद में सत्ता आई है, तो उन गरीब, जिन से विरोधी रहा हूँ कट्टर पंथी कोई भी धारा हो चाहे संप्रदाई को चाहे धार्मी को चाहे राजनेतिक हो ये कट्टर पंथी जातबाद की धारा से में लड़ते आया अगर नहीं लड़ता अध्यक जी तो हुकम दो नरहें जादा वज भरते जंतापाती में क् मेरी लड़ाई किस बाद की थी और आज भी लड़ाई है जीवन के अंतिम चंत तक उस कट्टर बाद के बिरुध में लरते आया हूँ और जीवन के अंतिम चंत लरूंगा भारत ने हमेशा उधारबादी धारा को समर्थन किया है माना है आज ये विधेक उसको लाके समाज लाने में उच निच का भेद मिटाने में अंत में मैं कहूंगा सुष्वा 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 जी वहां डीगर अफपोजिस्टन थी राजनायन जी राजनाजी अडवानी जी सब बच्टे थे आगे मैं दुसरी बेंट पर था महिला अरक्षन भी रेक आया था उसमें ग कहा था कि आरक्षन स्विकार है लेकिन महिला अरक्षन में पिछड़े और दलित के लिए भी आरक्षन का प्रावधान होना चाहिए मानिया अडबानी जी कि अपने घर पर सब को बुलाए पार्टी में साहमती बनी उस विध्येक में आया की साहिब उनको मिलना चाहिए ले माने इनका पुछरा से क्या दोस्मानी है मुझे समझ में नहीं आया अगात भारत में मैं कांग्रेस पार्टी से पूछना चाहता हूं कि इनोंने अखिल भारती अस्तर पर पिष्ड़ी जाती का एक भी नहीं नेता पैदा किया हो तो बताओ प्रदेशी कस्तर पर किये हूँ हो तो बताओ आपने पुछरा पुछरी जाती का इसने भी रोध किया कि गैर कांग्रेस बाद की राजनीती का भी रोध करने बाला सबसे अगरिम पक्ती में पुछरी जाती का था मुनि अप्पा जी हाथ उठाओ पीछे पीछे डोल बजाने वाले की गिंती नहीं होती है गिंती होती है जो आगे चलता है आगे कौन था क्या मिला आपको इसलिए मैं अपनी बानी को बिडाम देते हुए आज हिंदुस्तान में इस लोग सबहा टीवी पर इस लोग सबहा मिन देख रहे हैं सबसुन रहे हैं मैं उन सबों से हाथ जोड़े में प्रक्ता हूं कैर होを ऑऊ सिरी नरेंद्र मोदी ने ऑदार बात की धारा बहाई है उस उदारता को लेका चलो सबका साथ सद्वका विकास अगर जुणा जोजुरा में गैस बाटा गया तो सबसे जादे पिछड़ा है दलीत है अनुसुचित जाती है मुस्लिम है तहां उसमें कोई भी बाद है इसलिए जितने सरकार की जोज़ रहा है के आगे बढ़ाओ धन्यवार